अपके अपनके चैनल क्रिकेट अगल पर मैं हूँ आपका दोस्त शुभा मिश्घा तो डोस्तो जिस मैच के इन्तिसार सभी क्रिकेट फैंस को दो साल से था वो मैच दोस्तो अवा चुका है जी यहां दोस्तो मैं बात कर रहा नहीं इंडिया वर्सिस पाकिस्तान मुकाबले की जो की खेला जाएगा 24 अक्टूबर को दुबाई के मैदान में इंडियन टाइप के हिसाब से शाम के 7.5 पज़े से और दोस्तो ये T20 World Cup 2021 का सोलवा मुकाबला होने वाला है वही पर दोस्तो ये इंडिया और पाकिस्तान दोनों टीमों के लिए T20 World Cup 2021 का पहला मुकाबला होगा तो दोस्तो बहुती ज़दा exciting और romantic के मुकाबला होने वाला है सबी cricket fans बहुती ज़दा excited है इस मुकाबले को लेकर देने वाला हूँ तो दोस्तो बहुती ज़दा interesting ये वीडियो होने वाली है सभी इंडिया पाकिस्तान इसके लावा T20 World Cup fans के लिए इसले दोस्तो वीडियो को अन तक जरूर देखीगा लेकिन दोस्तो वीडियो में आके बढ़ने से पहले आप सबसे बस इतनी से request है कि अगर आप हमारे चैनल पढ़ने हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करके नोटिफिकेशन वेल अन करते ताकि आपको T20 World Cup इसके अलावा cricket से related ऐसी interesting वीडियो लगातान मिलती रहे तो दोस्तो अगर सबसे पहले इस मुकाबले की details के बारे में बात कर ली जाए तो T20 World Cup 2021 का 16 मुकाबला 24 अक्टूबर को इंडिया और पाकिस्तान के बीच दुबई के मैदान में इंडियन टाइम के हिसाब से शाम के 7.5 बजे से खेला जाएगा अब दोस्तो बात कर लेते हैं सबसे पहले दुबई की weather report के बारे में तो दोस्तो इस मुकाबले के लिए जो दुबई का weather है वो काफी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है मौसम बिल्कुल साफ रहेगा बारिश की बिल्कुल भी आशंका नहीं है अगर मैं आपको temperature बताऊं तो यहाँ पर 31 डिगरी Celsius के आजपास temperature forecast किया गया है वहीं बार अकर humidity की बात की जाए तो 62% humidity रहने वाली है तो इससे आप अन्दाजर लगा सकते हैं कि काफी ज़्यादा गरम महल रहेगा और जो है वो गर्मी काफी ज़्यादा अकल के दिन रहेगी अब दोस्तों बात कर लिते हैं यहाँ पर wind speed की तो 14 km प्रती घंटे की रफ्तार से हवाई चलेंगी तो overall अगर आप देखें तो मौसन जो है वो match के लिए काफी ज़्यादा अच्छा है और हमें पूरा complete match 40 over का देखने को मिलने वाला है दोस्तों बात कर लिजाए इस मुकाबले के लिए दुबई की pitch report के बारे में तो दोस्तों नॉर्मली दुबई की pitch batsman के लिए काफी ज़्यादा अच्छी साबित होती है और अभी हाली में जो IPL के matches इस मैदान पे खेले गया थे वहाँ पे भी हमने देखा था कि बड़े scores भी इस pitch पर बने थे और इस्पेशली जो final मुकाबला इस प्यादान पर खेला गया था CSK और KKR की बीच में वहाँ पे हमने देखा था कि CSK की टीम ने 150 से उपर runs बनाये थे पहले innings में तो दोस्तो इस बार भी आपको जो दुबई की pitch है वो बल्लेबाजी के लिए काफी ज़दा अच्छी दिखने वाली है यहाँ पर बल्लेबाज जो है वो काफी ज़दा बड़ा score आपको बनाते हुए नजर आएंगे और अगर हम गेंदबाजो की बात कर लें तो middle overs में especially spinners को यहाँ पर मदद मिलती है थोड़ी बहुत और gain turn भी होती है और तेज गेंदबाजो के लिए भी यहाँ पर जो है pitch में later half of the innings में काफी मदद होती है यहाँ पर बल्लेबाजो के लिए लेकिन ज्यादा फायदा होगा अगर हम स्टैट्स के हिसाफ से बात कर लें तो दुबाई के मैदान पर अभी तक 61 T20 इंटरनेशनल मैचिस खेले गए है और पहले बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर 34 मैचे जीते हैं जबकि chasing टीम ने यहाँ पर 26 मैचे जीते हैं वहीं अगर पहले बैटिंग करते हुए average score की बात करें तो 144 नहीं पर बाटिंग करते हुए जो average score है वो 1922 का है तो दोस्तो इस stat से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले बैटिंग करना ज्यादा फायदमन साबित होता है लेकिन यहाँ पर एक change है और change यह है कि यहाँ जो दुबाई का मैदान है यहाँ पर due पढ़ने की भी संभावना है और second innings में यहाँ पर os आ सकती है तो अगर ऐसा ह होता है तो फिर मुझे लगता है कि टीम यहाँ पर टॉस जीत कर पहले गेंदवाजी करना ही प्रफर करेंगी और अभी तक दोस्तों जो T20 World Cup 2021 के warm-up matches हुए है या इसके लावा जितने भी matches खेले गए हैं तो हमने देखा है कि टीम से यहाँ पर टॉस जीत कर चेस करना ही प दोस्तों बात कर लेते हैं इस मुकाबले के लिए दोनों टीमों की predicted playing 11 के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले अगर इंडियन टीम की predicted playing 11 के बारे में बात करें तो इस मुकाबले से पहले इंडियन टीम के खेमे से कुछ बड़ी news निकल कर आ रही है और news यह ए कि शायद कप में इंडियन टीम के लिए और अगर वो अनलीश होते हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट तो फिर ये इंडियन टीम को बहुत ज़्यादा पहुचा सकता है हलाकि दोस्तो अगर वरुन चक्रवर्ती ये मुकाबला नहीं खेलते हैं तो फिर उनकी जगा जो रेस में आगे हैं वो हैं स्पिनर राहुल चहर क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि टीम यहाँ पर रवी चंदर नश्वन के साथ जाएगी तो हो सकता है कि राहल चहर आपको प्लेइंग लैवन में नजर आ जाएए लेकिन दोस्तों जिससाब से इंटर्नल रिपोर्ट्स निकल कर आ रहे हैं वो यह यह कि हार्दिक पंडया आपको ऐसा बैट्समें भी इस प्लेइंग लैवन में खेलते हुए नजर आएंगे तो दोस्तों मेरे हैसाब से आपको इंडियन टीम की इस प्लेइंग लैवन इस मुकाबले के लिए कुछ इस प्रकार की नजर आ सकती है ओपनी करते हुए नजर आएंगे रोहिच छर्मा हिट्मैन के साथ केयल राहुल नमबर 3 पर आएंगे कैप्टेन विराट कोली नमबर 4 पर आएंगे आपके लिए सूर कुमार यादब नमबर 5 पर आएंगे विगेट कीपर बैटस्वन रिशाप पंथ नमबर 6 पर आएंगे हार्देक पंडिया नमबर 7 पर आएंगे रवंद्र जडेजा नमबर 8 पर आएंगे आपके लिए भुबनेश्वर कुमार नमबर 9 पर आएंगे मौमस शामी नमबर 10 पर आएंगे जस्पृत बुम्रा और नमबर 11 पर वरुन चक्रिवर्ती या फिर राहुल चेहर में से कोई एक खिल सकता है जो कि आपको इस मुकाबले की प्लेंग 11 में खेलते हुए नजर आ सकते हैं तो जिन तीम ख्लाणियों को इस प्लेंग 11 से बाहर रखा गया है उनके नाम है सर्फरास, एहमत, मौमद वसीन जूनियर और मौमबन दवास तो दोस्तो आपको पाकिस्तान की प्लेंग 11 इस मुकाबले में कुछ इस प्रकार की नजर आ सकती है ओपनी करते हुए नजर आएंगे बाबर आजम कैप्टन के साथ विकेट कीपर बैट्समेन मौमद रिजवान नमबर तीन पर आ सकते हैं फकर जमान नमबर चार पर आ सकते हैं मौमद हफीस नमबर पांच पर आ सकते हैं शोयद मलिक नमबर छे पर आ सकते हैं आसिफ अली नमबर साथ पर आ सकते हैं इमार्द वसीर नमबर आट पर आ सकते हैं शादाब खान नमबर नो पर आ सकते हैं हसन अली नमबर 10 पर शहीन शाफरीदी और नमबर 11 पर हारिस राउफ खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं तो दोस्तो आपको कुछ इस प्रकार की प्लेइंग 11 पाकिस्तान की टीम की तरफ से इंडिया का एगेंस्ट इस मुकाबले में नजर आ सकती है दोस्तो बात कर लिजाए इस मुकाबले के लिए मेरी अपनी विन प्रेडिक्शन की कि मुझे क्या लगता है कौन सी टीम ये मुकाबला जीतने वाली है तो दोस्तो इसे जानने के लिए आपको सबसे पहले थोड़ सा स्टैट्स को भी जानना होगा तो कि दोस्तो ओवरॉल T20 इंटरनेशनल हिस्ट्री में आठ बार इंडिया और पाकिस्तान का आमना सानना हुआ है जहाँ पर दोस्तो साथ बार इंडियन टीम ने मैच जीता है जबकि सिर्फ एक बार पाकिस्तान की टीम मुकाबला जीत पाई है तो दोस्तो आप ओवरॉल हिस्ट्री में देख सकते हैं कि इंडियन टीम बहुत जादा डॉमिनेट कर रही है पाकिस्तान के ऊपर वहीं दोस्तो अगर हम T20 World Cup History की बात कर लें तो यहाँ पर पाकिस्तान के लिए सिफर है यानि कि 0 बटा सननाटा क्योंकि 5 बार मुकाबला हुआ है इंडिया और पाकिस्तान का T20 World Cup History में और 5 के 5 बार इंडिया नहीं बाजी मारी है वहीं दोस्तो अगर हम बात कर लें याँ पर recent form की तो पिछले 5 T20 International Matches जो इन दोनों टीमों की बीच खेले गए हैं उसमें से दोस्तो इंडिया ने 4 बार मुकाबला जीता है जबकि पाकिस्तान से एक बार मुकाबला जीत पाया है तो यहां से भी आप देख सकते हैं कि स्टैट्स में पाकिस्तान की टीम कहीं नहीं ठहर रही है इंडिया के आसपाज क्यों इंडिया पूरी तरीके से डॉमिनेट कर रहा है पाकिस्तान की ऊपर लेकिन दोस्तो कहानी जो है वो कुछ और है कहानी यह दर्शाती है कि आप अगर करेंट T20 इंटरनेशनल रैंकिंगे तो एक तरफ इंडिया है जो कि ICC T20 रैंकिंग्स में नमबर दो पर है वही पर दोस्तो पाकिस्तान की टीम नमबर तीन पर है तो आप इससे अंदाज़ है कि इंडियन टीम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉंग है और दोस्तो अगर आप दोनों टीमों के वाम अप मैचस भी देखें जो इस T20 वर्ड कप से पहले खेले गए थे तो एक तरफ इंडियन टीम ने अपने दोनों वाम अप मैचस डॉमिनेटिंग अंदाज में जीते शांदार बल्लेबाजी महाप रंग को देखने को मिली थी इंडियन टीम की तरफ से वही पर दोस्तो पाकिस्तान की टीम ने एक वाम अप मैच जीता था एक वाम अप मैच हारा था आगती गेंट पर साउथ अफरीका के अगेंस्ट दोस्तों जो उन्होंने मैच जीता था यहाँ पर वेसंडीस के अगेंस्ट वहाँ पर हमने देखा था कि पाकिस्तान के फकर दमाने शांदार बल्लेबाजी करी थी और दूसरे वाम अप मैच में भी साउथ अफरीका के अगेंस्ट वहाँ पर भी शांदार बल्लेबाजी हुई थी पाकिस्तान के बल्लेबाजों तो दोनों टीमों के बल्लेबाद इसमें शांदार फॉर्म में एक अच्छा कॉंटेक्स्ट हमें इस मुकाबले में देखने को मिलेगा, रोमांचब मुकाबला देखने को मिलेगा, और दोस्तों जो टीम यहाँ पर उस दिन प्रशर जादा अच्छा हैंडल करेगी वही टीम यह मुकाबला जीतने वाली है, लेकिन दोस्तों फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि इंडियन टीम के पास जो है, वो एक्सपिरियंस ज्यादा है, बड़े मैच खिलने का एक्सपिरियंस भी ज्याता है, न उस हैंडल करने की जो आर्ट है, वो इंडियन टीम के प्लेयर्स को आपको क्या लगता है कि किस टीम की प्लेयंग 11 ज्यादा मजबूत लग रही है, और कौन सी टीम ये महा मुकाबला जीतने वाली है, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, इसके लावा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, तो उसे लाइक करें, अपने टेलिग्राम चैनल पर जरूर जोइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप से किसी नई और इंट्रेस्टिंग वीडियो में, तिल देन, टेक केर, स्टे सेफ और गुडबेर